सो हेलो और एक और वीडियो के अंदर आपका स्वागत है। जो चाबी आप मेरे हाथ में देख रहे हो, ये चाबी हमारी बिलोंग करती है इस प्रोडक्ट को। ये है आपके सामने टाटा अल्ट्रोस, ये इसका XZ diesel वेरिएंट है, मतलब टॉप मॉडल से नीचे वाला वेरिएंट है ये। और ये आपको कॉस्ट करता है almost 9.84 lakh rupees ex showroom Delhi Faridabad के अंदर। अब इस प्राइस पॉइंट पे डीजल वाली अल्ट्रोस आपको क्या क्या ऑफर करती है। गाड़ी रजिस्टर्ड है तो मतलब किसी पैसे वाले पार्टी ने आज के टाइम में डीजल पर अपना पैसा जो है इन्वेस्ट किया है। अब उनसे भी आपको मिलवाऊंगा कि भाई 2023 एंड है, 24 स्टार्ट हो चुका है। डीजल के नॉर्म्स आपको बताइए भाई, 10 साल की वैलिडिटी वैसी रहती है गाड़ी की, फिर भी डीजल की तरफ जाने का क्या प्रोग्राम बना वो ओनर से ही बात कराएंगे, बट स्टिल मिलता क्या क्या उन चीज़ों की बातचीत कर लेते हैं। अगर आप अल्ट्रोस डीजल में प्लान कर रहे हो तो चाबियों से स्टार्ट करें तो कुछ इस तरीके के यहाँ पे दो की फॉब आएंगे। अभी तो हमारे साथ ये एक ही है, ऐसा दूसरा भी आपको सेम कंट्रोल्स के साथ ही मिलेगा। यहाँ पे डोर्स को लॉक करने के लिए बटन है, अनलॉक करने के लिए बटन है। बूट को यहाँ से आप अनलॉक कर सकते हो, खोलना आपको मैनुअली पड़ेगा। और यहाँ पे फॉलो मी वाला फंक्शन आपको मिल जाता है। और भाई साहब बहुत प्रैक्टिकल सी चीज़ है ये, कभी आप एक दो बार यूज़ कर लोगे किसी की मतलब गाड़ी के साथ ये चीज़ तो आपको पता चल जाएगा कितना वैल्यूएबल मतलब ये फीचर है। बाकी ये चाबी है, इसको रख लेते हैं पॉकेट में। प्रोडक्ट की बातचीत यहाँ पे करते हैं तो ये है गाड़ी की डायमेंशन वगैरह देख लेना कितनी लंबी ऊंची चौड़ी है ये। और डायमेंशन वाइज गाड़ी मतलब ओवरऑल जो है सेम है। लुक्स इसकी बहुत मतलब शार्प सी लगती है नो डाउट, और काफ़ी मस्कुलर सी लगती है और काफ़ी हैवी भी है। अगर आप इसके दरवाजे वगैरह भी खोल के देखोगे तो आपको जो वेट है वो फील होगा इसके अंदर। सामने से यहाँ पे स्टार्ट करें तो बहुत शार्प सी प्रोफाइल के साथ यहाँ पे हेडलैम्प यूनिट आती है। यहाँ पे प्रोजेक्टर प्लस यहाँ पे हेलोजन का सेटअप आता है। भाई ने अपग्रेड किया हुआ है एलईडी के अंदर। और यहाँ पे भी आप देख सकते हो व्हाइट लाइट यहाँ पे फिलहाल है, बट जो बेसिक जो आती है गाड़ी से मतलब जो कंपनी से आती है वो यहाँ पे येलो लाइट्स ही आपको मिलती है। नीचे फॉग लैम्प्स हैं, ये इसके डीआरएल्स वगैरह हैं, एज it is आते हैं। टोइंग की प्लेसमेंट है, यहाँ पे अपना ग्रिल मिलती है हनीकॉम्ब टाइप, यहाँ पे टाटा का लोगो है। और ये नीचे वाला जो इसका लोअर लिप है आपको क्रोम का देखने के लिए मिलता है। वेंट्स वगैरह ये हैं प्रॉपर, आप देख सकते हो पूरा एरिया जो है नीचे का ये एयर इनटेक के लिए ही है। और साइड में आते हैं तो मसल्स जो हैं गाड़ी की वो काफ़ी हैवी हैं, मतलब ये आप देख सकते हो ये जो फेंडर लाइन है ये काफ़ी अच्छे तरीके से बाहर निकलती है। अगर आपका मन करे कभी मतलब ऐसा अलॉयज वगैरह भी अपग्रेड कराने का तो इस गाड़ी के ऊपर बहुत बेहतरीन लगते हैं वो। यहाँ पे टायर सेक्शन वगैरह की बातचीत करें तो जो कंपनी से है इसके अंदर वो है गुडईयर का, उसका टायर सेक्शन जो है वो है one eighty five sixty R sixteen, जो कि अच्छा खासा टायर सेक्शन है। अलॉयज है, आगे डिस्क, पीछे आपको ड्रम ब्रेक्स ऑफर करती है ये। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो ऑलमोस्ट 165 mm की ग्राउंड क्लियरेंस भी गाड़ी आपको ऑफर कर देती है। इंडिकेटर जो है टॉप एंड टाइम तक यहाँ पे मतलब फेंडर पे ही आता है, तो अगर आप इसका कोई बेस वेरिएंट या बेस से ऊपर वाला वेरिएंट भी प्लान करते हो तो मतलब ऐसा अलॉयज वगैरह लगवाने से ही आपको ये गाड़ी मतलब ऐसा टॉप मॉडल जैसी ही लगने लग जाएगी। बेस मॉडल मतलब ऐसा लगेगा नहीं कहीं से। ग्लॉसी ब्लैक ORVM से इंडिकेटर्स यहाँ पे नीचे की साइड है। इसकी फ्रेम लाइन जो है एकदम ग्लॉसी ब्लैक आती है। ये वाइट डोर हैंडल्स हैं, रूफ रेल्स वगैरह नहीं आती यहाँ पे। अपना एक नॉर्मल एंटेना है और यहाँ से खुलता पीछे वाला डोर और लेफ्ट साइड से रहेगा डीजल। और ये है इसकी रेयर प्रोफाइल, ये आप देख लो। स्पॉइलर है, यहाँ पे स्टॉप लैंप है और ये अपना ग्लॉसी टिम्स मिल जाती हैं अपना क्या कहते हैं डिज़ाइन एलिमेंट के तौर पे। डिफॉगर है, वाइपर है, वोकल फॉर लोकल का यहाँ पे स्टिकर है।
हेलोजन सेटअप है पीछे की साइड, बट इसकी जो डिज़ाइनिंग है कुछ इस तरीके से की हुई है तो बढ़िया लगती है कुल मिला के। ग्लास एरिया जो है इस पूरे पोर्शन के साथ मर्ज हो जाता है अच्छे तरीके से। यहाँ पे टाटा का लोगो है, कैमरा की प्लेसमेंट भी है, दो पार्किंग सेंसर्स हैं, एक यहाँ पे है एक यहाँ पे है, नीचे दो रिफ्लेक्टर्स भी आपको मिल जाते हैं। और ये वाली चीज़ जो आप देख रहे हो ये भी अपना मैट ब्लैक की हुई है। और इस साइड से भी ये कुछ इस तरीके की दिखती है। यहाँ पे एक स्टिकर आपको एक्स्ट्रा मिल जाता है, सेलिब्रेशन स्टिकर जो है टाटा का। अभी पचास लाख गाड़ियाँ जो उनकी सेल हुई हैं उसका स्टिकर यहाँ पे है। और अभी गाड़ी के बूट की बात करें तो यहाँ पे आपको एक बटन मिल जाती है, जैसे प्रेस करके आप अपना बूट जो है एक्सेस कर सकते हो कुछ इस तरीके से। और यहाँ पे आपको ऑलमोस्ट 345 लीटर्स के आसपास की बूट स्पेस मिलती है। और ये टायर इन्फ्लेटर वगैरह जो है गाड़ी के साथ ही आता है। और ये है कुछ इस तरीके से पार्सल ट्रे और प्रैक्टिकल्स यहाँ पे बूट स्पेस आपको मिल जाती है। स्पेयर व्हील जो है वो आएगा इसी के नीचे ही, बाकी मैं अभी हटाऊंगा नहीं इसको क्योंकि ये कल ही गाड़ी जो है सर्विस होकर आई है। और ये देख सकते हो आप अभी तो इसके ऊपर से पॉलिश वगैरह भी सूखी नहीं है। बाकी इसको बंद कर लेते हैं। बाकी अभी ये गाड़ी कल ही मतलब ऐसा सर्विस होके आई है, तो क्या एक्सपीरियंस है उस चीज़ का भी आपको बताएंगे एक बार। बाकी अंदर चलते हैं, यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है ड्राइवर साइड। और अभी अंदर चलें तो डोर पैनल्स की जो मैं बात बता रहा था वो कुछ इस तरीके से थी कि मतलब आप जितनी बार भी दरवाज़ा खोलोगे या बंद करोगे ना तो आपको इसका जो वेट है वो लिटरली फील होगा। मतलब ज़बरदस्त वेट है गाड़ी के अंदर, मतलब दरवाज़ों के अंदर, हर पैनल के अंदर। और वो चीज़ दिखती भी है गाड़ी की पेंट जॉब से, मतलब एक थिकनेस जो है वो दिखती है इस चीज़ में। बाकी डोर पैनल्स की बात करें तो प्रॉपर नब्बे डिग्री खुलते हैं ये ये देख सकते हो आप। मतलब कभी किसी ने मतलब ऐसा कभी ट्राई ना करी हो ये गाड़ी, कभी बैठ के भी ना देखा हो, तो उसने अगर एक खोल दिया तो वो बंदा घबरा ही जाएगा, यही सोचेगा भाई टूट टाट तो नहीं गया, बट ऐसा है नहीं। यहाँ पे प्रॉपर नब्बे डिग्री यहाँ पे खुलता है। ये कुछ इस तरीके से है। यहाँ पे डोर लेवर, ट्विटर है, स्पीकर है, चारों पार विंडोज़ है। यहाँ पे फैब्रिक है जो कि एज के साथ साथ मतलब ये अपना <laughs> जो चीज़ है वो दिखा रहा है यहाँ पे। मतलब इसके अंदर देखो मिट्टी इकट्ठा होनी स्टार्ट हो चुकी है। बाकी ड्राइवर साइड विंडो जो है वन टच अप डाउन मिलती है। यहाँ पे विंडोज़ के लॉक है, ओ आर एम्स के इलेक्ट्रिकल कंट्रोल और फोल्ड एंड फोल्ड एडजस्ट करने के लिए बोतल होल्डर्स हैं, अम्ब्रेला होल्डर यहाँ पे प्रॉपर है। हाइट एडजस्टमेंट के साथ आएगी सीट और ये फैब्रिक सीट्स आती हैं। ये एक्सेसरीज का पार्ट है जो कि शोरूम एंड से की गई है। बाकी यहाँ पे हाइट एडजस्टमेंट आपको मिल जाती है। नीचे की साइड तीन पैडल्स हैं, डेड पैडल के लिए यहाँ पे अलग से प्लेसमेंट है। ये मैट्स वगैरह ये सब एक्सेसरीज का पार्ट है। यहाँ से खुलेगा फ्यूल लिड और इधर की side engine start stop button आपको मिल जाती है। ये अपने फॉग लैम्प्स के कंट्रोल आपको मिल जाते हैं। यहाँ पे ये देखो सेंटर लॉकिंग आपको कुछ इस तरीके से मिल जाती है। स्पेस वगैरह यहाँ पे है, बोनट खोलने का लेवर एरिया नीचे की साइड। और अभी चलते हैं गाड़ी के अंदर और अंदर से बातचीत करते हैं कि क्या क्या चीज़ें आपको ऑफर कर दे रही है। एक तो ये देखो थर्ड भाई एक नंबर आती है, मतलब ज़बरदस्त। और इस बटन को एक बार आप ऐसे प्रेस कर दोगे स्टीयरिंग व्हील जो आपका अनलॉक हो चुका है यहाँ पे। और ये इंफोटेनमेंट सिस्टम वगैरह ये ऐसा यहाँ पे कुछ भी ऑन नहीं होता। अगर आप इस बटन को एक बार दबा देते हो, इस सबको ऑन करने के लिए आपको ये बटन जो है एक बार और प्रेस करनी पड़ेगी, तब जाके सब कुछ यहाँ पे ऑन होगा। ये कुछ इस तरीके से देख लो।
ये आपको एनालॉग मिलता है यहाँ पे, 8000 तक की आरपीएम है यहाँ पे, 220 की टॉप स्पीड मार्किंग है, फ्यूल वगैरह है, कौन से मोड पे है, आउटसाइड टेम्परेचर, टाइम वगैरह, कितने किलोमीटर गाड़ी चली है, ट्रिप ए, ये सब कुछ आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। फिलहाल इकोनॉमी क्या निकाल के दे रही है वो भी आप देख सकते हो, 21.8 के एम पी एल की 21.8 किलोमीटर एक लीटर में गाड़ी चल रही है। ये ये है डीजल में, बट फिर भी आप देख सकते हो यहाँ पे आरपीएम पूरी 8000 तक दी हुई है। तो ये भी एक अच्छा मतलब चीज़ है कि गाड़ी को आप खूब खींच सकते हो, एकदम ऐसा होल्ड सा नहीं हो जाएगी एक सिचुएशन पे आके, खिंचती ही चली जाएगी बढ़िया तरीके से। यहाँ पे वाइपर्स के कंट्रोल है ऑटोमेटिक, यहाँ पे वाइपर्स हैं, हेडलैम्प्स के कंट्रोल है, ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स भी यहाँ पे आपको मिल जाते हैं, इंडिकेटर्स के कंट्रोल्स भी यहाँ पे राइट साइड में आपको मिलेंगे। स्टीयरिंग की बात करें तो यहाँ पे लेदर रैपिंग नहीं है, बाकी कंट्रोल सारे मिल जाते हैं। ये अपने इंफोटेनमेंट सिस्टम के हैं और क्रूज कंट्रोल भी यहाँ पे आपको मिलता है। एयरबैग की यहाँ पे बैजिंग मिल जाती है। एडजस्टमेंट की बात करें तो टिल्ट एंड टिल्ट का ही ऑप्शन यहाँ पे आपको सिर्फ मिलेगा। बाकी ये हैं सारी चीज़ें। डैशबोर्ड दिखाता हूँ एक सेकंड में। ऊपर की साइड ये देख लो, मतलब थोड़ी सी बेज टोन है, लाइटर शेड की तरफ है और ग्लो करता है केबिन, नो डाउट। ये जितनी भी चीज़ें हैं अच्छे तरीके से कंबाइन होकर एक बढ़िया सा ग्लो जो है क्रिएट करती हैं। केबिन के अंदर बैठोगे तो आपको भी वो चीज़ यहाँ पे फील हो जाएगी। बाकी यहाँ पे वैनिटी मिरर है, मटीरियल जो है काफ़ी सॉलिड सा है। यहाँ पे अपना सनग्लास होल्डर, माइक की प्लेसमेंट, वाइट लाइट आती है और ये मैनुअल डिमिंग IRVM यहाँ पे आपको मिल जाता है। टिकट होल्डर की प्लेसमेंट है। डैशबोर्ड का व्यू कुछ इस तरीके से, यहाँ पे हार्मन का म्यूजिक सिस्टम है और ये कुछ इस तरीके के यहाँ पे ये डिस्प्ले आती है। बीच में एसी वेंट्स हैं, हेजर लाइट की बटन, अल्ट्रोस यहाँ पे लिख के मिलता है आपको। एसी यूनिट कुछ इस तरीके की आपको मिलेगी प्रॉपर, ये आप देख सकते हो। ऑटो की यहाँ पे आपको बटन मिल जाती है, यूएसबी पोर्ट है, टाइप सी पोर्ट है और एक ट्वेल्व का चार्जिंग सॉकेट भी है। और चीज़ें जो हैं काफ़ी सॉलिड सी स्टडी सी फील होंगी, मतलब ऐसा चीप सा फील नहीं होगा आपको, किसी भी चीज़ को आप पकड़ोगे फील करोगे तो सब कुछ अच्छे तरीके से है। यहाँ पे कुछ ऐसा मिलेगा 5 स्पीड का मैनुअल गियर लीवर और यहाँ पे इको की बटन आपको मिल जाती है। यहाँ पे कप होल्डर्स हैं, आर्मरेस्ट है जिसे आप स्लाइड कर सकते हो कुछ इस तरीके से और ये खुल भी जाएगा, इसके अंदर स्पेस भी है और ये कुछ इस तरीके से चिपक जाएगा। हैंड ब्रेक का क्रोम टिप के साथ है। यहाँ की बातचीत करें तो डुअल कंपार्टमेंट्स हैं और ये एलिमिनेशन के साथ है, बढ़िया एकदम। और ये है प्रॉपर डैशबोर्ड का व्यू। कुछ रह जाए तो प्लीज़ पूछना कमेंट्स में। और अभी इसकी रेयर स्पेस दिखा देता हूँ क्योंकि गाड़ी मतलब शानदार है, बाहर से तो लगती ही है ज़बरदस्त, अंदर से फीचर्स के मामले में, सेफ्टी के मामले में और स्पेस के मामले में भी एक बहुत बेहतरीन सा कॉम्बिनेशन है। सो, अभी चलते हैं रेयर सीट पे और यहाँ पे भी वो चीज़ आपको मिलती है। ये 90 डिग्री वाला जो एंगल है भाई साहब बहुत ही ज़बरदस्त लगता है, मतलब घबरा जाएगा लिटरली कोई बंदा, ये इतना खुल जाता है। बाकी यहाँ की बातचीत करें तो बेज एंड ब्लैक का कॉम्बिनेशन है जो कि बेहतरीन लगता है नो डाउट। और यहाँ पे डोर लेवर है, फैब्रिक है, पावर विंडो है, स्पीकर है, बोतल होल्डर है, सारी चीज़ें यहाँ पे मिलती हैं। अभी बात करते हैं कि कंफर्ट कैसा है गाड़ी का, तो पैर साफ करके पहले और फिर बैठते हैं जी। ये लेग रूम है, थाई रूम में मुझे कोई इशू नहीं है। हेड रूम भी आप देख लो कितना है मेरे पास, 5'9 के हिसाब से मैं बैठा हुआ हूँ और ये सीट मेरी हाइट के हिसाब से एडजस्टेड है ऑलमोस्ट। यहाँ पे हम्प नहीं आता है बिल्कुल भी। ये मैट की देख रहे हो आप, जितना भी ऊपर उठा हुआ है मैट है यहाँ पे, एकदम फ्लैट सी यहाँ पे सरफेस आपको मिलती है। तो हमें तीन बंदे जो है बड़े आराम से बैठ जाएंगे, उनको कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं होने वाली है। रेयर एसी वेंट्स हैं, एक यूएसबी पोर्ट है चार्जिंग के लिए, पॉकेट्स वगैरह तो अपना सीट्स के अंदर ही है। यहाँ पे एक दो तीन चार एडजस्टेड हेडरेस्ट हैं, एक दो और तीन ग्रैब हैंडल्स हैं कुछ इस तरीके के। यहाँ पे दोनों ही साइड आपको हुक्स मिल जाते हैं और ये पीछे से कुछ ऐसा दिखता है डैशबोर्ड का व्यू, शानदार। बाकी यही थी सारी चीज़ें, यहाँ से कुछ रह जाए तो प्लीज़ पूछना कमेंट्स में। अभी आपको इसका इंजन कंपार्टमेंट भी दिखा देता हूँ, जो कि इसका डीजल इंजन है। जो डीजल लवर्स हैं उनके लिए ये एकमात्र Hatchback जो बची हुई है उसका इंजन भी आपको दिखा देते हैं। सो बात करें गाड़ी के इंजन कंपार्टमेंट के बारे में, जो कि अब इकलौता ही बचा है यहाँ पे। ये है आपके सामने 1.5 लीटर्स का फोर सिलेंडर डीजल इंजन, जो कि ऑलमोस्ट डेवलप करता है 88 B H P and 200 N M का टॉर्क और 23 पॉइंट समथिंग किलोमीटर्स की जो है कंपनी क्लेम करती है माइलेज। मतलब एक लीटर डीजल के अंदर 23 किलोमीटर तो जाएगी जाएगी, बाकी और ज़्यादा भी चल सकती है, ये कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। 37 लीटर्स की जो है फ्यूल टैंक कैपेसिटी आती है। और ये है आपके सामने इसका इंजन कंपार्टमेंट, कुछ इस तरीके से इंसुलेशन पैडिंग वगैरह जो है अच्छे तरीके से यहाँ पे दी हुई है। बाकी इसको एक सेकंड बंद कर लेते हैं, फिर मिलते हैं फटाफट से। सो ये थी आपके सामने 2023 Tata Altroz diesel, ये इसका एग्जैक्ट वेरिएंट था। अगर आप प्लान कर रहे हो स्टिल कोई डीजल Hatchback तो ये गाड़ी आप प्लान कर सकते हो, क्योंकि इसी के अंदर डीजल जो है अब अवेलेबल है। बाकी चलने में कैसी है ये सारी चीज़ें आपको आने वाली कुछ वीडियोज़ में पता चल जाएगा। अभी इसकी जब टेस्ट ड्राइव वगैरह लेंगे, बाकी ओनर से भी अभी आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलवा देंगे कि इस गाड़ी के साथ एक्सपीरियंस कैसा है और जहाँ लोग धीरे धीरे पेट्रोल पे शिफ्ट हो रहे हैं वहाँ पे डीजल को लेने का डिसीजन कैसे बन गया। बाकी वीडियो अच्छी लगी हो, ये गाड़ी आपको पसंद हो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और हम फिर मिलते हैं। तब तक के लिए बाय बाय।